हो सकता था अगर आप खुद से एनालाइज करेंगे कि आपने कहा गलतियां करी, अगर वो गलतियां नहीं होती तो कितने मार्क्स आ रहे। मेरे से सवाल नहीं लगते आपको, ये अपने 20-30 दिन प्रॉपरली आपको इसमें से निकाल के मैथ्स को देने पड़ेगा। ये मैथ्स वीक है, केमिस्ट्री वीक है या फिजिक्स वीक है, ये लिखना छोड़ दो। ये आप माइंडसेट आप लोगों का नेगेटिव, आप सब्जेक्ट के साथ भेदभाव करिए वो आपकी रैंक के साथ कर देगा। आपको तीनों सब्जेक्ट को इज्जत देनी है, तीनों सब्जेक्ट को पढ़ना है और वहीं से ही आपका सिलेक्शन होगा। जिनके 100 मार्क्स से नीचे आ रहे हैं बेटा, आप प्योर फॉर्मूला बेस्ड जाइए, आप आसानी से 100 से ऊपर ला सकते हैं। 100 से ऊपर का स्कोर आपका बनना चाहिए था, आपने नेगेटिव ज्यादा खाए हैं। जो सबसे पहले तो 100 से नीचे वाले हैं बेटा, आपसे गलतियां हुई है। देखो अब मैं आपको थोड़ा सा आ, आपको रूड भी लगेगा, लेकिन मैं डायरेक्टली फेस टू फेस आपको ये कुछ बातें बोल देता हूं कि 100 से नीचे मार्क्स आना एक गलती है और हो सकता है अगर आपने उसको सुधारी नहीं तो ब्लंडर भी हो जाएगा। आसानी से फिजिक्स और केमिस्ट्री आपको 100 पहुंचा सकती थी आसानी से। अब आप बोले सर ऐसा कैसे, ऐसा कैसे हो सकता था? अगर आप खुद से एनालाइज करेंगे कि आपने कहा गलतियां करी, अगर वो गलतियां नहीं होती तो कितने मार्क्स आ रहे थे। अब आपके फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में भी अगर अच्छा स्कोर है, मैथ्स वाज द डिसाइडिंग। अब जिन लोगों को लगता है कि अपनी मैथ्स वीक है बेटा, अब जो आपका टाइम है आपको अपने मैथ्स को देना पड़ेगा, क्योंकि अगले शिफ्ट में आपका अगला शिफ्ट ही आखिरी शिफ्ट है, उसमें आप अपनी मैथ्स को वीक रख के या फिर ये मान के नहीं जा सकते कि यार मेरे पास मैथ्स का वो नहीं है, एप्टीट्यूड नहीं है, मेरे से सवाल नहीं लगते। आपको ये अपने 20-30 दिन प्रॉपरली आपको इसमें से निकाल के मैथ्स को देने पड़ेंगे। और आपको अगर इजी एंड मॉडरेट भी अगर आपने होल्ड कर लिया तब भी आप 200 प्लस स्कोर कर सकते हैं। भाई देखो, एक तो पहली बात मैं आप सभी लोगों को बोलूंगा, ये मैथ्स वीक है, केमिस्ट्री वीक है या फिजिक्स वीक है, ये लिखना छोड़ दो। ये आप माइंडसेट आप लोगों का नेगेटिव हो चुका है। आपको मार्क्स चाहिए, वो जो मार्क्स लाने के तरीका है वो आपको बताया जा रहा है, आप उस पर मेहनत करिए, रोना पीटना बंद कर दीजिए, अदरवाइज फिर से आप वहीं पर उसी रेंज में गिरेंगे। ये रूड लग सकता है लेकिन रियलिटी, अगर आप अपने पे इंप्रूवमेंट नहीं डाल रहे, आप उस माइंडसेट को नहीं छोड़ रहे कि यार मेरे लिए मैथ्स वीक है या केमिस्ट्री में रटना पड़ रहा है या फिजिक्स मेरे को नहीं समझ आती, अगर आप ये बोलना चाहते हैं तो बोलिए, आप वही 120, 130, 160, 170 जिस भी रेंज में वहीं गिरे रहेंगे। जो टॉपर बच्चा है उसने तीनों सब्जेक्ट में ये कहीं पर भी भाव नहीं रखा कि यार ये सब्जेक्ट खराब है। आप सब्जेक्ट के साथ भेदभाव करिए, वो आपकी रैंक के साथ कर देगा। आपको तीनों सब्जेक्ट को इज्जत देनी है, तीनों सब्जेक्ट को पढ़ना है और वहीं से ही आपका सिलेक्शन होगा। अगर आप मेंटली ही पहले ही प्रिपेयर्ड है कि यार ये तो इरिटेटिंग टॉपिक है यार मैं तो नहीं कर सकता, तो फिर रैंक भी एक्सपेक्ट मत करो। फिर ये मत सोचो कि यार मेरे को तो 250 प्लस चाहिए। अरे भाई 250 प्लस के लिए सारे सवाल करने पड़ेंगे ना, और उस सारे सवाल में तेरे मैथ्स के भी सवाल हैं, केमिस्ट्री के भी हैं, फिजिक्स के भी हैं, तो तीनों को करना पड़ेगा ना, और तू करना ही नहीं चाहता है और तू एक्सपेक्ट कर रहा है कि मेरे को 250 आ जाए, नहीं होगा। प्रैक्टिकलिटी के साथ चलना पड़ेगा आप सभी लोगों को। जो भी देखो इस बार थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि स्कोरिंग अच्छी है तो परसेंटाइल थोड़ा सा आप लोगों का बिगड़ भी सकता है, अच्छे मार्क्स आने पर भी थोड़ा सा परसेंटाइल कम रह भी सकता है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी लोगों को बोलूंगा जिन लोगों के 130 140 प्लस है, आप अपनी धीरे धीरे एडवांस की तैयारी भी स्टार्ट करिए, लेकिन JEE Mains पर भी फोकस करिए। कई सारे यहाँ पे ड्रॉपर्स बच्चे होंगे, कई सारे यहाँ पे 12वीं क्लास के बच्चे होंगे, सबका अपना अपना एक स्ट्रेटेजी होना चाहिए। एक टीचर या फिर पांच छह टीचर मिलके आपको सभी बच्चों का एग्जैक्ट स्ट्रेटेजी नहीं बता सकते। हम एक डायरेक्शन दे सकते हैं कि आपको कैसे कैसे फोकस करना है। अब आप टाइम कैसे डिवाइड कर रहे हैं कि भाई मैं एडवांस के लिए कितना कर रहा हूं, JEE Mains के लिए मैं कितना कर रहा हूं। आप में से कई सोचेंगे सर मेरे तो 130, 140 marks आ रहे हैं, मैं एडवांस की तैयारी करूं या JEE Mains की, दोनों की करनी पड़ेगी। अगर मान लीजिए अगर आपका JEE Mains और अच्छा हो जाता है अगली बार, एक एनआईटी और आपके हाथ में अच्छे से आ जाता है, तो आपको एडवांस के लिए भी थोड़ा सा टाइम आपने जो यहाँ इन्वेस्ट किया है वो आपको बेनिफिशियल हो जाएगा।